साल 1832 गुजरात के वडाल गांव के कट्टर वैष्णव परिवार में एक बालक जन्म लेता है। नाम पड़ा करसन दास यानी कृष्ण का दास। लेकिन जवान होते होते उसी बालक ने महाराज बनकर घूमने वाले अपने ही संप्रदाय के पाखंडी धर्म गुरुओं के खिलाफ बिगुल फूंक दिया। सुपरस्टार Aamir Khan के बेटे Junaid Khan की डेब्यू फिल्म महाराज 18वीं सदी के उसी नई सोच वाले नौजवान समाज सुधारक पत्रकार करसन दास मुलजी के हिम्मत की दास्तान है, जो लेखक सौरभ शाह की इसी शीर्षक वाली किताब पर आधारित है। आइए जानते हैं क्या है महाराज की कहानी। करसन Junaid Khan के मन में बचपन से ही धर्म समाज की विसंगतियों के खिलाफ सवाल उठते रहते थे। उसे पर्दा प्रथा से ऐतराज था, विधवा विवाह का वो हिमायती था। ऐसे में जब उसे पता चला कि उसके ही धर्म का जे जे Jaideep Ahlawat जैसे ठेकेदार भोले भाले लोगों को अंधभक्ति का फायदा उठा रहा है, मासूम लड़कियों औरतों का चरण सेवा के नाम पर शारीरिक शोषण कर रहा है, तो वो कहाँ चुप बैठने वाला था। वो भी तब जबकि जेजे के हवस की आग उसकी अपनी मंगेतर किशोरी शालिनी पांडे की आबरू जला चुकी थी। चरणदास अपनी लेखनी के जरिए जेजे के चेहरे से महाराज वाला मुखौटा नोच डाला, जिसके चलते उसे कोर्ट में मानहानि के केस का सामना करना पड़ा। साल अठारह का ये महाराज लिबेस केस भारतीय कानून और इतिहास का एक अहम अध्याय है, जहां कोर्ट ने केस करने वाले जेजे को ही दोषी और आरोपी बनाए गए चरणदास को बाइज्जत बरी किया। अब इस अहम घटना का दस्तावेजीकरण करने वाली फिल्म महाराज भी कोर्ट की हरी झंडी मिलने के बाद ओटीटी पर रिलीज हो चुकी है। भगवान हमारे भीतर है, उस तक पहुंचने के लिए हमें किसी बाबा महाराज या जेजे की जरूरत नहीं है। कुछ यही बात Aamir Khan ने फिल्म पीके में समझाई थी। अब यही सीख उनके बेटे Junaid Khan की पहली फिल्म महाराज की भी है। अंतर यह है कि राजू हिरानी ने जहां ये बात मनोरंजन की पोटली में लपेट कर दी थी, वहीं यहाँ निर्देशक सिद्धार्थ पी मल्होत्रा ने फिल्म का टोन गंभीर रखा है। इसके अलावा कोर्ट केस को वो रोचक नहीं बना पाए हैं, वहीं कॉन्फ्लिक्ट की कमी खलती है। बात करें जुनैद की तो अपने डेब्यू के लिए ऐसी मुद्दा परक फिल्म चुनने के लिए उनकी तारीफ की जानी चाहिए। करसन के कद्दावर किरदार को उन्होंने पूरे आत्मविश्वास के साथ निभाया है। बस उनकी डायलॉग डिलीवरी में थिएटर की छाप दिखती है। लंबे मोनोलॉग्स के दौरान ऐसा लगता है कि वो मंच पर डायलॉग बोल रहे हैं। उन्हें कैमरे के हिसाब से इस पर थोड़ा काम करने की ज़रूरत है। जेजे के रूप में Jaideep Ahlawat ने एक और उम्दा परफॉर्मेंस दिया है। वो बिना ज़्यादा कहे अपने हाव भाव और मुस्कान से ही बहुत कुछ कह जाते हैं। हालांकि उनके किरदार को और मजबूत बनाया जा सकता था। जेजे जिस तरह से करसन की राह में रोड़े अटकाता है वो इतना प्रभावी नहीं लगता। शालिनी पांडे ने बड़ी मासूमियत से किशोरी को जिया है तो शर्वरी बाग ताज़े हवा के झोंके सरीखे लगी है। उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। फिल्म का गीत संगीत औसत है। कुल मिलाकर कुछ कमियों के बावजूद धर्मांधता के खिलाफ आंखें खोलती ये फिल्म देखी जा सकती है। फिल्म धर्म के नकली ठेकेदारों के खिलाफ जागरूक करती है।